हेलो दोस्तों, welcome to my channel Panwar engineering. आज की वीडियो में बात करेंगे road वर्क में Excavation की क्वांटिटीज़ को कैसे कैलकुलेट किया जाता है और उसके cross saction को कैसे बनाया जाता है दोस्तों। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों cross saction, जो हमने उसकी ड्राइंग आपके सामने स्क्रीन पर मेंशन की हुई है दोस्तों। तो सबसे पहले cross saction में हमने आरडियाँ मेंशन की हुई है आपके सामने और हर आरडी दोस्तों हमने थर्टी मीटर बाद मेंशन की हुई है दोस्तों। आरडी लेंथ दोस्तों हम 15 मीटर, 30 मीटर या 45 मीटर बाद भी मेंशन कर सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं जो हमारा कटिंग हाइट है दोस्तों वो है 4 मीटर और जो हमारा कटिंग बॉटम है दोस्तों वो है जीरो पॉइंट सिक्सटी और जो हमारा road की विड्थ है दोस्तों टोटल विड्थ है 3 मीटर। तो सबसे पहले बात करते हैं हमने एरिया कैलकुलेट किया है जो आपके सामने स्क्रीन पर मेंशन किया हुआ है। दोस्तों अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, नेक्स्ट बात करेंगे cross saction एरिया कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो cutting top plus cutting bottom divide by two into जो है road की विड्थ है दोस्तों, तो हमारा total cross section area calculate हो जाएगा। और जितनी भी आरडी है दोस्तों यही प्रोसेस हम हर आरडी में यूज करेंगे और उसका cross saction एरिया कैलकुलेट करेंगे। तो टोटल आरडी हमारे पास कैलकुलेट हुई है दोस्तों 27 और टोटल road लेंथ हमारे पास दोस्तों 810 मीटर हमारे पास कैलकुलेट हुई है दोस्तों। नेक्स्ट बात करेंगे road वर्क में Excavation की क्वांटिटीज़ को कैसे कैलकुलेट किया जाता है और उसका टोटल अमाउंट कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे, सबसे पहले Excavation में बात करेंगे जो आपकी स्क्रीन पर इंडेक्स बना हुआ है दोस्तों, उसमें फर्स्ट आइटम है डिस्क्रिप्शन ऑफ आइटम्स, नेक्स्ट है एक्स सेक्शन एरिया जो हमारा cross saction एरिया है। नेक्स्ट बात करेंगे जो हम एरिया कैलकुलेट करेंगे और नेक्स्ट है हमारे पास मीन एरिया और उसके बाद है दोस्तों हम लेंथ जो हमारे पास आरडी लेंथ है और नेक्स्ट है जो हमारा टोटल quantity कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं excavation in soil in hilly areas in ordinary rock not required for blasting. तो सबसे पहले जो हमारा आरडी है दोस्तों जीरो, उसका जो हमारा cross saction एरिया कैलकुलेट हुआ है सिक्स क्यूबिक मीटर और टोटल quantity कैलकुलेट हुई है जीरो क्यूबिक मीटर, जो हमारा आर डी जीरो है दोस्तों। तो नेक्स्ट बात करते हैं R D one, R D one में कैसे एरिया कैलकुलेट करेंगे। आर डी वन में जो total cross section area calculate हुआ है दोस्तों हमारा सिक्स पॉइंट नाइन क्यूबिक मीटर। तो आपको बताएंगे ये कैसे कैलकुलेट हुआ है, जो हमने ड्राइंग में भी मेंशन किया हुआ है। जो हमारा कटिंग हाइट है फोर मीटर प्लस जो कटिंग बॉटम है zero point sixty divide by two और इंटू जो हमारा road की विड्थ है थ्री मीटर। तो टोटल cross saction एरिया हमारे पास कैलकुलेट हुआ है दोस्तों six point nine zero cubic metre. Six point nine zero total cross section हमारे पास एरिया कैलकुलेट हुआ है दोस्तों आर डी वन का। तो नेक्स्ट बात करते हैं जो हमारे पास एरिया कैलकुलेट करेंगे वो कैसे कैलकुलेट करेंगे।
तो बात करते हैं जो हमारे पास आर डी जीरो का cross section area calculate हुआ था सिक्स क्यूबिक मीटर प्लस जो आर डी वन का एरिया है six point nine zero cubic metre. तो टोटल एरिया हमारे पास कैलकुलेट हुआ है दोस्तों twelve point nine zero cubic metre हमारे पास एरिया कैलकुलेट हो चुका है। तो नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों मीन एरिया। तो मीन एरिया हम कैलकुलेट करेंगे जो हमारे पास टोटल एरिया कैलकुलेट हुआ था twelve point nine zero cubic metre divide by two. तो टोटल मीन एरिया हमारे पास कैलकुलेट हो चुका है six point four five cubic metre. Next हम बात करेंगे दोस्तों जो हमारा आर डी लेंथ है थर्टी मीटर, जिन्हें आपको ऑलरेडी cross saction में मेंशन की हुई है। और नेक्स्ट हम कैलकुलेट करेंगे Excavation एरिया जो हमने आर डी वन का कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले बात करेंगे मीन एरिया जो हमारा ऑलरेडी कैलकुलेट हुआ है आर डी वन का, वो है सिक्स पॉइंट फोर फाइव इंटू जो हमारा आर डी लेंथ है थर्टी मीटर। तो टोटल Excavation एरिया कैलकुलेट हुआ है दोस्तों हमारे पास एक सौ तिरानवे point five zero cubic metre हमारा आर डी वन का total cross section area calculate हो चुका है दोस्तों। तो नेक्स्ट बात करेंगे R D two. R D two में भी सबसे पहले हम दोस्तों cross saction एरिया कैलकुलेट करेंगे जैसे हमने आर डी वन में कैलकुलेट किया था। तो सबसे पहले बात करते हैं जो हमारी ड्राइंग है आर डी टू का एरिया जो हमारा कटिंग हाइट है फोर मीटर प्लस जो है कटिंग बॉटम हाइट है zero point sixty divide by two into जो है विड्थ है road की थ्री मीटर। तो total cross section area calculate हुआ है दोस्तों आर डी टू का सिक्स पॉइंट नाइन जीरो हमारे पास एरिया कैलकुलेट हुआ है। नेक्स्ट बात करेंगे जो हम एरिया कैसे कैलकुलेट करेंगे। जो हमारा आर डी वन का cross saction एरिया कैलकुलेट हुआ है six point nine plus R D two का हमारे पास एरिया कैलकुलेट हुआ है सिक्स पॉइंट नाइन। तो टोटल एरिया हमारे पास कैलकुलेट हुआ है थर्टीन पॉइंट एट। तो नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों मीन एरिया। तो मीन एरिया हम कैलकुलेट करेंगे जो हमारे पास thirteen point eight divide by two. तो टोटल मीन एरिया कैलकुलेट हुआ है दोस्तों सिक्स पॉइंट नाइन हमारे पास मीन एरिया कैलकुलेट हो चुका है। तो नेक्स्ट बात करेंगे आर डी लेंथ हमारा थर्टी मीटर। तो टोटल Excavation एरिया हमारे पास कैलकुलेट हुआ है दोस्तों जो हमारा मीन एरिया है इंटू जो हमारे पास आर डी लेंथ है। तो टोटल Excavation एरिया कैलकुलेट हुआ है दोस्तों आर डी टू का दो सौ सात क्यूबिक मीटर हमारे पास आर डी टू का एरिया कैलकुलेट हो चुका है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों जितनी भी हमारी आर डी है दोस्तों यही प्रोसेस हम यूज़ करेंगे हम Excavation एरिया कैलकुलेट करने के लिए। और टोटल हमारे पास जो Excavation एरिया कैलकुलेट हुआ है इस एस्टिमेट में छः हज़ार तीन क्यूबिक मीटर हमारे पास टोटल Excavation एरिया कैलकुलेट हुआ है दोस्तों। नेक्स्ट हम बात करेंगे टोटल अमाउंट कैसे कैलकुलेट किया जाता है। तो सबसे पहले जो है ऑर्डिनरी रॉक का अमाउंट है दोस्तों पर क्यूबिक मीटर का एक सौ चौंतीस पॉइंट फोर फाइव हमारे पास पर क्यूबिक मीटर रेट है। तो टोटल अमाउंट हम कैलकुलेट करेंगे जो हमारे पास Excavation quantity है दोस्तों छः हज़ार तीन क्यूबिक मीटर इंटू एक सौ चौंतीस पॉइंट फोर फाइव। तो टोटल अमाउंट हमारे पास दोस्तों कैलकुलेट हुआ है आठ लाख सात हज़ार एक सौ तीन हमारा टोटल अमाउंट कैलकुलेट हो चुका है इस एस्टिमेट का।